सब्सक्राइब करें फॉरएवर टेक यूट्यूब चैनल को लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स हासिल करने के लिए।
तो दोस्तों E4 जो एरर कोड है वो पेल के Dc Inverter Air Conditioner के इंडोर यूनिट के डिस्प्ले पे शो हो चुका है। देखें जैसे कि आप देख रहे होंगे E4। और जब भी Dc Inverter Air Conditioner pel के जो है वो उस पर आ जाए E4, तो इसका क्या मतलब होता है और ये किस वजह से आता है, तो अभी हम मुकम्मल तफसील से आपको बता देते हैं कि ये क्या होता है और इसकी वजह क्या है और इसका हल क्या है, ठीक है। तो ये जो है ये इंडोर का ही फॉल्ट है, ठीक है। तो हम आपको इसका पीसीबी, चूँकि इसका पीसीबी के साथ ताल्लुक है, तो हम इसका कवर आपको उठा के दिखाएंगे, ठीक है, और मुकम्मल तफसील से बताएंगे कि जब ये फॉल्ट आता है तो इसका क्या वजह होती है। तो दोस्तों पेल के Dc Inverter Air Conditioner के यूनिट को हमने खोल लिया है जी, उसका कवर ऊपर से उठा दिया है, निकाल दिया है और अभी आपको पीसीबी नज़र आ रहा होगा।
तो दोस्तों पीसीबी पे आपको डेमोन्स्ट्रेशन देने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये इंडोर फ़ैन मोटर का फॉल्ट है। जब भी आपके यूनिट की इंडोर फ़ैन मोटर किसी वजह से काम ना करे, जाम हो जाए और स्लो चले, तो आपको जो है वो डिस्प्ले पे E4 error code show होगा।
तो जब भी E4 error code जो डिस्प्ले पे शो हो जाए तो देखें ये इसमें डीसी फैन मोटर लगी हुई है, ठीक है जी। तो अक्सर मॉडल में एसी भी आती है, ठीक है। अगर किसी भी वजह से इसकी कोई भी एक तार, ठीक है, वो डिस्कनेक्ट हो जाएगी या टूट जाएगी या काम करते हुए गलती से हो गई, ठीक है, तो ये जो है आपको E4 error ही शो करेगा, ठीक है। इसके बाद दूसरा जो फॉल्ट हो सकता है पॉसिबल वो ये है कि देखें मैं आपको पीसीबी बाहर निकाल के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों पीसीबी को हमने बाहर निकाल लिया है। तो अगर ये देखें ये कनेक्टर जो है अपनी पोजीशन से, अपनी पोजीशन में लगे ही ना या लूज़ हो या गिर जाए, ठीक है, तो भी आपको E4 error code जो है वो डिस्प्ले पे शो होगा। इसके अलावा इसकी जो अंदर मोटर है, ठीक है, वो जाम हो जाए, ठीक है, तो वो आ, काम ना करे, ठीक है, सही अच्छे से चले ना, तो फिर भी आपको E4 error code जो वो डिस्प्ले पे शो होगा, ठीक है। इसके अलावा जो पीसीबी है, ठीक है, तो इसमें अगर फॉल्ट आ जाए और जो यहाँ पे पॉइंट्स हैं, ठीक है, तो यहाँ पे प्रॉपर अपनी जिस पॉइंट पे जो जो पॉइंट पे जितने वोल्टेज चाहिए हैं वो रिक्वायर्ड वोल्टेज ना आए तो भी जो है वो आपको ये E4 error code show करेगा। तो मतलब ये कि अगर वोल्ट नहीं आ रहे तो ये पीसीबी का मसला है, ठीक है। तो पीसीबी को आप चेक कर लेंगे, तो अगर पीसीबी में जो मसला है वो हल करके तो ये आपका E4 error code जो है वो डिस्प्ले से ख़त्म हो जाएगा और आपका जो यूनिट है दोबारा से वर्किंग कंडीशन में वापस आ जाएगा। तो ये वजह हो सकती है E4 के एरर कोड के लिए।
इसके अलावा दोस्तों आपको एसी मोटर पर डेमोन्स्ट्रेशन देने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि एसी मोटर पर मुकम्मल टेस्टिंग, उसके फीडबैक सिस्टम कैसे काम करता है और बाकी उसके जितने भी फंक्शन हैं, आप इसको जो है रिवर्स और फॉरवर्ड कैसे इसको आप ऑपरेट कर सकते हैं। तो इसकी मुकम्मल वीडियो हमने अपलोड की हुई है, इसके तीन पार्ट्स हैं, तो वो आप पार्ट्स जाकर देख सकते हैं और उनसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो इसके अलावा यहाँ पे मैं सिर्फ इसलिए इसका ज़िक्र कर रहा हूँ ताकि डीसी और एसी के दरमियान आपको फ़र्क रहे और जो error code है उसकी भी आपको समझ बेहतर से आए।
तो दोस्तों इसके अलावा मैं आपको एक और बात बता देता हूँ कि E4 error code जब भी डिस्प्ले पे आए तो इसका जो आ, मैंने आपको मॉडल दिखाया है इसमें डीसी मोटर लगी हुई है, ठीक है, लेकिन आ, कुछ मॉडल्स में एसी मोटर भी आती है जो कि कुछ इस तरह की होती है, ठीक है। तो डीसी मोटर जो होती है उसका अपना फीडबैक सिस्टम होता है और जबकि एसी का जो होता है वो उसमें जो 220 वोल्ट की पावर सप्लाई लगती है और जबकि उसका फीडबैक सिस्टम अलग से होता है, लेकिन error code जो है वो सेम होगा E4, ठीक है। तो इसलिए आपने यहाँ से इस से कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी।
तो दोस्तों F6 error code unit के डिस्प्ले पे आ चुका है जो कि है पेल का Dc Inverter Air Conditioner। तो जब भी पेल के Dc Inverter Air Conditioner के डिस्प्ले पे F6 show हो जाए तो उसका क्या मतलब होता है और ये क्यों आता है, तो आए दोस्तों हम आपको मुकम्मल तफसील के साथ बताएंगे कि F6 क्यों आता है। तो इसके अलावा आपको ये भी इंफॉर्मेशन दे दें कि जब F6 error code आएगा तो आपका आउटडोर यूनिट बिल्कुल काम नहीं करेगा, लेकिन इंडोर यूनिट जो है वो काम करता रहेगा और उसकी ब्लो आती रहेगी, लेकिन आपको कूलिंग कुछ भी नहीं मिलेगी। तो दोस्तों अब हम आगे हैं पेल के Dc Inverter Air Conditioner के आउटडोर यूनिट के पास। देखें अब हम आपको मुकम्मल डेमोन्स्ट्रेशन यहाँ पे देंगे कि F6 error code जब डिस्प्ले पे आ जाए तो इसका क्या मतलब होता है और ये किस वजह से आता है, ठीक है जी। तो अभी मैं आपको मुकम्मल तफसील से बता देता हूँ। पहले मैं आपको पीसीबी के पास ले जाऊँगा क्योंकि यहाँ पे इस पीसीबी से इसका रिलेशन है, ठीक है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखें आपको ये देखें ये कनेक्टर कुछ नज़र आ रहा होगा, ठीक है। तो इसमें देखें आपको ये वाइट, ब्लू और ब्लैक तीन सेंसर नज़र आ रहे हैं, ठीक है। तो जो ये वाइट है ये है जी आ, जो आउटडोर टेम्परेचर सेंसर का फॉल्ट है ये, ठीक है। तो ये आउटडोर टेम्परेचर सेंसर का आ, जो वायर है, ठीक है, और ये इसी कनेक्टर में एक जगह तीनों लगे होते हैं, ठीक है। आ, लेकिन जब F6 आएगा तो इसका मतलब है कि आपका आउटडोर टेम्परेचर सेंसर जो है वो फॉल्टी हो चुका है, या, या इसकी कोई एक तार कट जाए या दोनों तारें कट जाएं तो फिर भी ये F6 error ही शो करेगा। इसके अलावा दोस्तों हमने ये भी एक्सपीरियंस किया है कि अक्सर जो है ये उसका कनेक्टर है वो वाइब्रेशन की वजह से लूज़ हो जाते हैं। तो अगर आप इस कनेक्टर को निकाल के एक दफ़ा दोबारा से वापस फिट कर देंगे तो इससे भी ज़्यादा चांस होते हैं कि यूनिट दोबारा से वर्किंग कंडीशन में आ जाता है और फॉल्ट जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है।
इसके अलावा अगर ये ओपन या शॉर्ट सर्किट हो जाए तो भी ये F6 error शो करेगा। इसके अलावा आपको ये भी पता होना चाहिए कि जब आपने इसकी, इसको चेंज करना है, ठीक है, तो इसकी वैल्यू जो है आपको ऑलरेडी इसका पता होना चाहिए ताकि आप सेम वैल्यू का इसके इसके इसकी जगह इंस्टॉल कर सकें, ठीक है, इसको चेंज कर सकें। आ, तो अगर ये आप मिसाल के तौर पर इसको खोल लेंगे, ख़राब हो गया तो आप इसको चेंज, इसको मेज़र करेंगे इसकी रेजिस्टेंस, तो ये तो ख़राब है, ख़राब की वैल्यू तो कुछ भी हो सकती है, तो आपको सही से अंदाज़ा नहीं होगा कि ये इसकी क्या वैल्यू है, ठीक है। तो इसके लिए आपको एग्जैक्ट वैल्यू अब पहले से पता होना चाहिए ताकि उसी वैल्यू का आप इसमें इंस्टॉल कर सकें, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको शो कर देता हूँ कि ये पीसीबी ये आउटडोर में कैसे लगा होता है। देखें, जब ये आउटडोर देखें, आउटडोर में ये कुछ इस पोजीशन में लगा होता है। देखें आप, ये जो है ये इसको कहते हैं आउटडोर टेम्परेचर सेंसर या एम्बिएंट टेम्परेचर सेंसर, ठीक है, आउटडोर एम्बिएंट टेम्परेचर सेंसर। तो ये देखें, ये यहाँ पे लगा होता है और जाली के बाहर से लगा होता है। ये आउटडोर का टेम्परेचर जो है उसको जो है वो देख रहा होता है कि क्या टेम्परेचर चल रहा है। तो दोस्तों इसके अलावा अगर आपने ये सेंसर जो है वो आउटडोर टेम्परेचर सेंसर जो है वो चेंज कर दिया है, लेकिन उसके बावजूद भी आपका जो है एस सिक्स एरर डिस्प्ले से नहीं गया, तो इसका मतलब है कि आपका आउटडोर पीसीबी में फॉल्ट है। तो आप इसके आउटडोर पीसीबी को चेक कर लेंगे, ठीक है, और इसको या तो रिपेयर करवा लें और या मुकम्मल चेंज कर दें, तो आपका ये जो है यूनिट बिल्कुल ठीक हो जाएगा और वर्किंग कंडीशन में वापस आ जाएगा।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो भी आपको बहुत अच्छी लगी होगी और आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी और आप इससे भरपूर फ़ायदा उठाएंगे। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। देखते रहें फॉरएवर टेक।